अब ओस्पेफ में कल जो हमने देख रहा हुँ उसके आगे चलते हैं अपने पास सबसे पहले सिर्दों ओस्पीफ के पैकेट तैप राइट ओस्पीफ पैकेट ताइप मेरे पास पांच टाइप के होते हैं सबसे पहले हैं लो है हेलो मेसिज किस लें होता होगा नेबर्शिप में नाने के लिए ठीक है अफंड लो के बात दूसरा होता साथ वालों को दे रहे हैं तीसरी चीज़ मेरे पास फिर आएगी क्या कि लिंक स्टेट रिक्वेस्ट देखो दोस्त डेटाबेस डिस्क्रिप्शिंट में पूरी पूरी एड्जेसंसी बना पाऊंगा एड्जेसंसी मतलब मेरी पूरी इंफमिशन उसके पास है उसकी पूरी इंफमिशन मेरे पास है हां कि ना लिंक स्टेट रिक्वेस्ट एल एस आर चौती चीज़ है लिंक स्टेट अपडेट एल एस यू और फिर है मेरे पास लेंक स्टेट एक्नॉलेजमेंट एल एस एक ठीक है यह पांच चीज होती अपनी अब यह लि राउटर 1 है, राउटर 2 है, राउटर 3 है, राउटर 4 है. Multi Access Network है यthing आपस है Connected है. Router 1 के पास है loop back, मालो 1111, या loop back नहीं है, फुरे का पुरा network है. सब्सक्रें, सबसे पहले यहाँ पर मेरे पास network LAN है 1110-24 का. इसके पास LAN है, मालो 3-3-3-0-24. इसके पास लैन है 222 0-24 और इसके पास 444 0-24 सही है यहां मैंने IP address दे रख है 1.1 1.1.1.2 1.1.1.4 1.1.1.3 सही है अब देखो दोस्तों इस पर्टिकलर नेटवर्क में में पास क्या हो रहा है बई जब ये इन में से एक पहले तो DR होगा red इसको DR मानलो इसमें मैं priority change कर रहू हूँ मैंने priority change कर हूँ होगे है फतन तो अभी मैंने उसे पुछा के रहा तेर्ड गंटा करूँगा मतल पाखल रहा हूँ हां जी अब मैंने यहां पर इस link की मैंने priority बढ़ा दी मैंने इसको DR बना दिया अब मेरे पास क्या है दोस्त इसमें कि अपने पास कैसी आ रही है कि यह राउटर मेरे पास DR होगे अब क्या है देखो सबसे पहले link state request क्या होती है वो देख लो इस network को router 3 के पास में मानलो 10 के network की update अब नहीं है 10 के network की information उसके पास नहीं है तो यह R3 में क्या करेगा R3 एक link state update package generate करेगा sorry link state request generate करेगा ठीक है और यह link state request डारेक्ली भेजेगा 224 00556 भेजेगा मतलब DR के लिए ठीक है अब DR को यह information मिली है अब DR का काम होता है network available कराना हाँ है न अब DR के पास तो obviously पूरे पूरा database होता है तो DR अपने database में से इसको फिर बेजेगा क्या LSU मतलब update message और यह बेजेगा 224 0055 समझे बात को अब देखो अब देखो अब देखो अब देखो अब देखो यहां पर लिंक state update किसे जनरेट करेगा DR ने यह कोई जरूरी नहीं है कि DR ही link state package generate करेगा दोस्त क्यूंकि देखो अब ऐसा मान लो कि यहां पर इस दसका network है यह 10 का network dead हो चुका है ठीक है 10 का network मेरे पर lose हो चुका है I don't have I don't network of 10 doesn't exist anymore right तो अब यह router 1 क्या करेगा router 1 एक link state update message भेजेगा किसको DR को अब DR फिर link state update message बाकियों को बेजेगा समझे बात के नहीं समझे अब भाई इसने किसी particular के लिए request करी इसने उसकी update दी तो यह thank you भी बोलेगा उसको that is link state acknowledgement समझे न बात को तो यह packet types क्या होते हैं इस मन में आये हैं पांच type के packet types होते हैं अपने पास hello database description link state request link state update and link state acknowledgement अब देखो यह है दोस्त मेरे पास OSPF का packet header अब देखो packet header को समझते हैं OSPF का packet कैसा देखता है और उसके अंदर क्या क्या contents होते हैं कैसे कैसे होते हैं वह सत समझते हैं पर सबसे पहले तो बात करें अगर हम उसी की OSI model की data link layer का header है data link layer का trailer है और बीच में है यह पूरे का पूरा packet हाँ है ना इस packet के अंदर मैंने आपको बोड़ा था network layer पे एक जीज उड़ती है network type कि अगर वह OSPF है तब तो उसका protocol number 89 लगाएगा और अगर वह EIGRP है तो उसका protocol number 88 लगाएगा यादे यह चीज बस तो पर IP header में सबसे पहले यहां पर IP header में जो पूरी information है IP header में तो होगा office के दो source IP destination लेकिन यहां पर इसके अंदर इदर यह है मेरे पास protocol ID 89 है ना OSPF का तो फिर यह है मेरे पास यहां पर दो पैकेट टाइप OSPF का जो packet type है उसके अंदर OSPF packet के यह सारे के सारे contents होते हैं अब इन contents को एक एकर करके समझते हैं सबसे पहले version number दोस्त अगर IPv4 है तब तो run होता होता है OSPF version 2 और अगर है यह IPv6 तो होता है OSPF version 3 ठीक है वो चीज की information लगा दी इसने उसके बाद type अब यह मेरे पास packet type कौन सा है hello है या फिर database description है link state request है link state update है या मैं तुझे link state acknowledgement भेज रहा हूं क्या भेज रहा हूं बताएगा साथ में बताएगा उस packet की length पैकेट की length यहाद है कितने होती थी इसके बाद क्या है मेरे पास देखो router ID कौन सा router send कर रहा है वो router अपनी ID भी लगाएगा ना राउटर ID का fundamental हम निकल देखा था ना कि यह वाला router तेरे को advertise कर रहा है और वो वाला router कौन से एरिया को बिलॉंग करता है सही बात है चेक सब भी छोड़ो बात में करें तुझे लिस्केस करेंगे अच्छे देटीटेर में अधिकेशन टाइप अभया यह जो ऑथेंटीकेशन टाइप है कि मैं तुझे किस टाइप के ओथेंटीकेशन है वो MD5 है या simple text है कैसी है वही होगी ना कुछ ना कुछ तो यहाँ पर तो MD5 लगे कि दोस्तों फिर ओथेंटीकेशन ये क्या है हाँ इसका मतलब क्या है कि मैं तुझे 224 005 पे भेज रहा हूं या फिर मैं तुझे 224 006 पे भेज रहा हूं एक चीज लगाएगा ना वो 6 है तो मतलब DR के लिए है और 5 है तो मतलब और दोस्त डेटा तो अब्विसली होगा ही होगा डेटा के अंदर क्या होगा एक तो सेग्मेंट प्लस जो भी उपर से इंफोमेशन आ रही है वो इंफोमेशन हां के ना यही होता है OSI model याद है ना तो OSI model यहाद है ना तो OSI model के हिसाब से अब OSP packet type जोता हूँ उस packet type के अंदर कितने चीज़े होती है वो सब चीज़े भी हमने भी देखी है I hope it's making a sense सभी को good हाँ सरी यह पूरे का पुरा packet है packet के अंदर एक part होता है OSP packet type पाई जो data होता है जो packet होता है segment packet के अंदर की चीज़े तो यहाँ पर यह जो data है data के अंदर मेरा segment plus जो भी है वो सब चीज़े IP header के अंदर या फिर ऐसे बोलो कि आप IP packet के अंदर आता है पूरी packet detail बताईए मेने जो network layer पर बन रहा है वो पूरा packet होता है वो detail होता है आगे चला जाए अब देखो यार दोस्त जब भी OSPF आपस में नेवर्स बनते हैं OSPF नेवर्स क्या OSPF मैने जैसे ही establish करी है सबसे पहले उनकी नेवर्शिप होगी नेवर्शिप से पहले भी वो एकदम किसी एक पर कर भी कर करा है एक पर नहीं करा उसके बाद फिर उनकी नेवर्शिप होईगी फिर उनकी नेवर्शिप के बाद में वो लोग अपने अपने information interchange करेंगे हाँ है ना तो दिरे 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 step चलेंगे आगे silent करी कर आजया दिरे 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 step आगे चलेंगे ना चलेंगे तो दोस्त वो different stages को cross करेगा वर different stage तो आएंगे ना एक से दूसरे में जाने के लिए बस वही चीज है मेरे पास अगला कि OSPF stages कैसे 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 चलेंगे Are we ready for it? मैंने router A और router B लिए है ठीक है? router A पर मैंने आई पर इंटरेस दे दिया यह होला 172.16.5.1 और इदर मैंने दे दिया 172.16.5.2 यह Ethernet 0 interface है यह Ethernet 1 है मैंने यहाँ पर Ethernet लिया इसलिए दोस्ट बसकर पीछे इदर उतर बेड़े दो कुम तीटो इदर उतर बेड़े होती हुँ अगले आप बोलते देगे तो इदर उतर होता सारे के सारे और तू भी बेटा अब यह अब मैं यह आपर अगर सीरेल से करेंट करूँआ तो मैं आपको DR BDR का फंक्चन नी बता पाऊंगा इसलिए अब सबसे पहले दोनों में से किसी एक पर भी एस्टाबलिश हुआ है या किसी पर इस्टाबलिश नहीं हुआ है तो यह स्टेट कहलाती है सबसे पहले डाउन स्टेट ठीक है डाउन स्टेट का मतलब है कि वो दोनों आपस में किसी टाइप का कोई भी कम्यूनिकेशन नहीं कर रहे ना तो राउटर A ने आप इनमसे कोई तो कम्यूनिकेशन स्टाट करेगा मालों कि ए ने पहले स्टार्ट कर दिया, तो डाउन स्टेट में इसके ओपर जैसी कन्फिगर होगा, इसने बोला, I am router ID this and I cannot see anyone, जैसे ही उसने ये message भेजा है, तो ये एक्दम से jump करेगा, इनिट से इनिट मतलब इनिशिलायजरी रहन नगा यह रहा है शुर सब्सक्राइब उसको इनिशिलाइजियन स्टेट श्युक्त है यह अब yere इनिशियलाइस हो चुकी है समझाइबा कि इनिशिलाइज एजेज्ब वहें यही तो बोलन ना कि I am route right it is तो lass ते राउटर टू के पास में राउटर बी के पास में इंफिमेशन आएगी कि मेरा नेवर यह है, जो मेरे इंटरफ़ेस इफरनेट वान पर कनेक्टेट है, हाँ यहाँ न Liberty was वो मेरे Ethernet port पर connected है, उसको यह information मिल गई है, अब भई जब उसको information मिली है, तो वो भी अपनी side से information फ्रो करेगा नागे, अब इसने बोला, okay, I am route riding this, and I can see only you, है ना, अब इन्होंने यह जो भेजी information, यह कौन से multi-cars address से भेजी होगी दोस्त, 224.0.0.5 पे इधर और 5 पे ही इधर, समझे बात को, भाई अभी DR बे-DR तो नहीं वाना कुछ, तो 5 पे ही चलेगा भी तो, बस, तो अब इसने भी information बेजी, तो यह भी अपने पार database बना लेगा, कि मेरा neighbor है, A मेरा neighbor है, router A के पास information है कि यह मेरा neighbor है, 172.16.5.2, और वो मेरे interface E0 पर connected है, अब दोस्त, यह रहेगी मेरे पास तीसरी state, two-way state, जिसके अंदर दोनों ने अपनी information एक दूसरे state, interchange कर ली है, exchange कर ली है, सही बात है, यह तीन states में किसी को कोई problem है, clear है ने तीन states, अच्छा, अब क्या होगा, मान लो, x-star state में हैंगे, अगली बात तो यह, x-star state के अंदर क्या होगा, चौती state है, x-star, x-star के अंदर क्या होगा, भई, इसने सबसे पहला message बेजा, hello message, इसने बोला, मैं exchange start करूँगा, क्योंकि मेरी router ID यह है, 17265.1, तो दोस्त, उसने reply भी चिपका दिया, hello message के थूँए, ना भाई, मैं exchange करूँगा, because I have higher router ID, भई, यह 17265.1 है, यह 17265.2 है, ठीक है, तो 5.2 ही higher होगा न, तो यह बोलेगा, नहीं भई, मैं exchange start करूँगा, अब इसी बज़ा से यहाँ पर मैंने, यह देखो, पिछली slide तक यहाँ पर A और B लिखा था, अब यहाँ पर DR लिखती है, मैंने, इसका मतलब क्या है, कि यह एक start state है न, दोस्त, x start state के अंदर, DR और BDR का election हो जाएगा, perform, देखो जरा, मैंने यह चीज़ यहाँ पर ऐसे लिखी भी है, in x start state, DR and BDR election is done, वो issue इसमे, सबी को clear है न, गुड, अब किसके बाद, एक बार यह start state में आ गया, x start state में यह information इनों ने इंटर्चेंज करी, है न, अब दोस्त, जैसे ही DR, BDR elect हो गए है, DR, BDR के elect होते ही, यह exchange state के अंदर आ जाएगे, समझे, exchange state के अंदर, अब exchange state का मतलब किया है कि मैं अपना database description तेरे साथ exchange करूँगा और तुम अपना database description मेरे साथ exchange कर लोगा, समझे आईए बात, यह देखो वही हो रहा है, here is the summary address of my link state database, DVD, इसने फिर अपना DVD message भेजा है न, अब यहाँ पर दोस्त, हमें एक चीज़ अबसर्व करनी चाहिए, यहाँ पर दोस्त, हमें एक चीज़ अबसर्व करनी चाहिए, कि पहले DVD किसने exchange कर रहे है, यह चीज़ हमें बेशा ध्यान रखनी है, कि DR will be the first one to exchange the DBD message, यह भी मैंने जो notes के, slide के निच्चे होते हैं, notes होते हैं, वहाँ पर मैंने यह line भी लिख्की होगी है, ठीक है, चलू होगे, दोनों ने डूसरे के साथ में acknowledgement, आप मिना एक डाटाबेस एकेंश कह रहे हैं, तो वह acknowledgement खेलेंगे डूसरे के साथ ना, बस. जैसे उन्होंने आपस में इंटर चेंज करी, acknowledgement इंटर चेंज करने का मतलब क्या है, कि अभी है loading state के अंदर जा चुके है, समझे लोडिंग स्टेट पूरी हो चुकी है अगर इसको लोडिंग स्टेट के अंदर क्या होगा अगर इस router को अगर यहां पर यह इस router को किसी भी network की information चाहिए किसी भी network की update चाहिए तो वो किस से मांगेगा अपने DR से मांगेगा ना तो इसने यही करा link state request मांगे इसने कि I need the complete entry for this network अब देख लो यहां मैंने network चला रखा है 172.16.5.0 24 का है ना और उसने update मांगी है अब इसने रिक्वेस्ट मारेगा पहले अब इसने रिक्वेस्ट मारा आप DR का काम है उसने कहीं से अरेंज करके दे तो उसने बेज़ दिया एक update message finally उसने बोल दिया thank you acknowledgement सही बात है तो दोस्त प्रिंटिंग मिस्टेक भी होती है अब उसने thanks for the information करा अब देखो दोस्त क्या हुआ loading state में loading state के अंदर रहते हुए हम लोग मेरे पास जो भी information lack कर दी है मैं वो information आप से मांगूँगा और आप वो information मुझे दोगे because you are the liar समझ में आई ये बात ये जब एक बार उनका पूरे का पूरा finally we are into the full state समझे बात को हम लोग अब full state में है मतलब सारे की सारे information हमारी interchange हो चुकी है और full state में होने का मतलब है कि अब हम लोग की adjacency क्या है done हो चुकी है या adjacency full हो चुकी है कुछ भी बोल लो सही बात है ना adjacency बोल लूँगा मैं तो देख लो यही चीज़ मैंने भी बताई थी link state request इसका यह वाला network link state down हो गया यह link state change हुआ तो इसने क्या बोला उसने अब DR को बता दिया है ना अब वह एक area के अंदर एक area के अंदर कई सारे network है ना तो हर network में DR बीडीर होगा वैसे तो अगर वो सीरो से connected नहीं है तो तो उनकी information आपस पे इंटरजेंग हो ही आप सोरी जब उसका यह link down हो है तो यह 224 006 पे update बेज़ेगा जिसकी वैसे network में उस particular area में जितने DR है सबको information बिल जाएगी है ना फिर सारे के सारे DR अपने बाकिव अडियार अदर्स को बताएंगे सही है ना देख लो पहली बार में इसने दिया दूसरी बार में इसने यह link state update दोनों तरफ भेज दिया कि नहीं भेज दिया 224 005 पे भेज़े बस फिर यह वाला router भी क्या करेगा इस update को आगे भेज़ेगा सही है और साथ में यह अपनी routing टेबल भी अपडेट करेगा ना करेगा की नहीं करेगा आप देखो दोस्ता एक बात देखो एक network diagram मनाता हूँ दोस्तों अब यहां से यह जो चीज है यह बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाली है ध्यान से तरीके से इज़त से समझने वाली चीज है तो बाकी सारे notebook वगरा में लिखना बंद कर दो और अगर कोई लिख भी रहा तो लिखना बंद कर दो और कुछ मत करो सिरफ यहां पर ध्यान देलो यह चीज़े अब अगली चीज जो हम करने वाले बहुत जरूरी चीज है समझने के लिए OSPF को आप तभी समझ चकते हो अगर यह चीज़ सही से समझ गई तो OSPF को anytime you can troubleshoot for sure ठीक है ठीक है रावटर वान है रावटर टू है रावटर थ्री है तीन के तीन रावटर एक स्वेच के थ्रू आपस में इतने में को इश्यू यहाँ पर मेरे पास IP एड्रेस है 10.1.1.1 10.1.1 10.1.1.2 10.1.1.3 और यह नेटवर कौन सा है मेरे पास 10.1.1.0 यहाँ पर मेरे पास है 11.1.1 यहाँ पर 22.2.2 यहाँ पर 3.3.3.3 तो यह loopbacks है तो इसकी router ID बन जाएंगे नहीं बस अब router 3 को आप जोड़ो दोस्त router 4 से और router 4 को आप जोड़ो दो फिर router 5 से यहाँ पर मैंने serial से जोड़े है यहाँ पर मैंने पास IP से जोड़े है यह 34.1.1.1 34.1.1.2 45.1 45.2 यहां तक साहिए अब R5 को मैंने जोड़ दिया मानलो R6 एक switch से और switch के साथ मैंने जोड़ दिया आगे R6 router यह भी clear है यहां पर है 56.1 यहां पर है 56.2 साहिए आप router 6 के साथ मैंने जोड़ दिया मानलो router 7 यह मेरा नेट्रों टाइग्राम वह इस पीएप का जो टर्मिनोलोजी होती है वो पूरी की तरह किस पे डिपेंड करती है एरिया पे न थर्टी फॉर बन बन जिरो स्लैश थर्टी 45110-30 मैं 45.0-30 लिख रहा है यहाँ पर 56110-30 and let it be 76110-30 ठीक है राउटर 3 के पास में है लूप बैक 4444 राउटर 5 के पास में 5555 66667777 इतना जो मेरा पोर्शन है कि हा बिल्कुँ सरी कि इसको मैं डाल रहा हूं एरिये एक एरिया में आए यह थ्री 日 का नेटवर्क मिला कर इस सब को मैं डालूंगा हैर एक एरिया में और यह पांच का नेटवर्क मिला कर इन सब को मैं डाल रहा हूं अलग एरिया में और ये मेरा रहेगा हां हां यहां पर है मेरे पास दोस OSPF का एरिया 0 OSPF का एरिया 1 OSPF का एरिया 2 और यहां पर चल रहा है मान लो RIP सही है RIP version 2 चल रहा है EIGRP RIP version 2 कोई भी दूसरा routing domain है यहां तब कोई issue किसी को अब दोस्त ये R3 मेरे पास ABR कहलाएगा कि नहीं कहलाएगा R3 एक ABR है R6 एक ASBR है याद है नहीं बते क्या होती थी सब को याद है ABR ASBR क्या थे अब R5 भया एरिया 2 एरिया 0 के साथ connected नहीं है न तो मुझे यहां पर एक virtual link बनाना पड़ेगा अब because of the virtual link ये भी तो एक ABR बन गया कि नहीं बना मैं साथ में लगा रहा हूँ star star मतलब because of virtual link terms and condition apply because of virtual link ये router भी एक ABR बन गया कि नहीं बना बस ये network diagram अभी तक clear है आप देखो दोस्त पहले कुछ चीज़े समझ लो R6 जो है R6 की एक leg पर चल रहा है OSPF domain और एक leg पर चल रहा है RIP domain है न तो यहां पर obviously OSPF को RIP को नहीं समझ सकता न तो दोस्त मुझे इस ABR पर क्या कराना पड़ेगा redistribution ठीक है redistribution का मतलब क्या है कि बही मैं OSPF को जाकर बताऊंगा कि RIP को क्या पसंद है और RIP को जाकर बताऊंगा कि OSPF को क्या पसंद है ताकि यह जो router 6 है जो मेरा ASBR है यह OSPF के networks को RIP की भाशा में convert करके वहां बेज दे और RIP के networks को OSPF की भाशा में convert करके OSPF भी बेज दे ये बात समझ में आईए अभी है पका क्लियर है ना ये redistribution कैसे होता है मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा redistribution से क्या होता है मैंने उसके बारे में बात करी है बस I hope it's clear सभी को very good अब देखो दोस्त अब जड़ा समझने वाली चीज़े शुरू होती है सबसे पहले क्या होगा इस particular network में 10 के network में 10 के network में ये तीनों के तीनों भया A की domain में A की उसमें है ना area में है ना और साथ में ये A की single network है तो अगर ये single network है तो इन में से कोई एक router DR होगा ये नहीं होगा क्योंकि ये past ethernet से भी है तो यहाँ पर तो priority की value भी 1 है तो दोस्त यहाँ पर हमारे इसाफ से DR कौन बनना चीए R3 higher router ID उसकी है है ना लेकिन एक बात याद रखना अगर मैंने R1 पे पहले मैंने advertise करा है ना अगर मैंने OSPF पहले R1 पे दिया है फिर R2 पे दिया है फिर R3 पे दिया है तो दोस्त R1 बनेगा DR दूसरे वाला बनेगा BDR और तीसरे वाला बनेगा सिरफ और सिरफ एक DR अधर और कुछ भी समझे बात तो जिसके ओपर मैंने पहले advertise कर दिया वो बनेगा प्रैक्टिकल करते हुए यह चीज मैं दिखाऊंगा भी आपको don't worry about यहां तक कोई शक किसी को आगे चलू मैं अच्छा आप देखो यार दोस्त इनमें ये DR BDR क्यों बने है इनमें ये DR क्यों बने है ताकि वो वाला पर्टिकलर जो नेटवर्क है उस नेटवर्क को सबके सब एडवर्टाइज ना करें सिरफ DR ही उस नेटवर्क को एडवर्टाइज करेगा जो मेरा एरिया जीरो के अंदर है आए ना अब इस पर्टिकलर नेटवर्क को इस पर्टिकलर एरिया जीरो नहीं सौरी इस पर्टिकुलर नेटवर्क में एरिया में एक ही नेटवर्क है ना और उस नेटवर्क के लिए कोई एक ही DR बना है तो सिरफ DR ही उस पर्टिकुलर नेटवर्क को एड़ोटाइज करेगा सब लोग नहीं करेंगी अगर आप देखो दो एडिया वान एडिया वान एडिया वन में मेरे पास कितने नेटवर्क है और नेटवर्क है एक 34 का एक 45 का है ना 34 के नेटवर्क में DR को बनेगा है कोई भी नहीं कि वो लों स्कीरियों से क्रेक्टेड लेकिन 45 के नेटवर्क में आलो आर 14 बन गया डिया एनल तो अभ यहां पर क्या होगा दौस्त देखो आरपोर Advertise करेगा 45 के Network को 45 के Network को 45 के Network के लिए to R4DR है न लेकिन 34 के लिए to कोई DR, कोई BDR नहीं है तो वो Network एक singularly ही Advertise होगा, उसको कोई Advertise नहीं करेगा क्योंकि Network को Advertise कोई DR करेगा, यहाँ पर कोई DR है ही नहीं है ना, तो वो पूरे का पूरा नेटवर्क ही एडवर्टाइज हो जाएगा उसको कोई स्पेसिफिक बंदा एडवर्टाइज भी करेगा समझे उसको कौन एडवर्टाइज करेगा वो प्रैक्टिकल करते हो दिखाऊंगा मैं आपको समझे बात को इन दोनों में से को यह की तो अडवर्टाइज करेगा अब वो कौन करेगा वो मैं आपको प्रैक्टिकल करते हो दिखाऊंगा अभी के लिए बस इसना है कि यह पूरा नेटवर्क अडवर्टाइज होगा और 45 का नेटवर्क को आपको अडवर्टाइज करें गया और पूरिद दीया समझे बात को सबको क्लियर है यह यह आप देखो इरिया वान के अंदर एरिया जीड़ो के अंदर नेटवर्क कितने हैं एक ही नेटवर्क है और उसको एडवर्टाइज कौन करेगा DR, R1 है नग Area 1 के अंदर कितने network है 2 network है, एक independently advertise होगा 34 का और 45 की network को कौन advertise करेगा R4 क्यूंकि R4 में DR मान रहा हूँ आपर, सही है अब R5 और R6 में 56 का network है उस 56 के network माल लो R5 DR है तो R5 56 के network को advertise करेगा ठीक है यहाँ पर R7 में रिप वाल network में कोई किसी को advertise नी करेगा यहाँ पर रिप का है रिप में कोई advertisement में ने बताई थी होती है तो वहाँ पर तो इस चीद का कोई sense नी बनता ना आप देखो यहाँ तक सब को clear हुआ है कि नहीं हुआ आप देखो दोस्त यहाँ पर ना सबसे पहले जो यह वाला network है मेरा 10 का network है ना area 0 में है ना तो दोस्त area 0 में जो 10 का network है वो 10 का network सिरफ area 0 में ही आपस में अड़ोटाइज होगा तो यह DR है ना DR इस 10 के network को सिरफ R1, R2 और R3 को ही बताएगा और किसी को नहीं पताएगा क्योंकि यही सिर्म routers मेरे area में है अब 45 के network को R4 ठीक है 45 और 34 का network सिरफ R3, R4, R5 को पताएगा और किसी को नहीं पता समझे add the starting add the initial 34 और 45 का network सिरफ R3, R4 और R5 को ही पताएगा और किसी को नहीं पता और 56 का network सिरफ R5 और R6 को पता और किसी को नहीं पता समझे बात को आप देख़एगा एक बार जब यह 10 का network R4, R5, R6 किसी को पता ही नहीं लगा तो फिर उनके पास यह information पहुचेगी कैसे उनको पता कैसे लगेगा पता कि तस के route के लिए या वन के network के लिए मैं कैसे जा रहो हुच भई मैंन आजए नूप्बैक में आया वह रूप्बैक से नेटरी नवर के ना भी वह रूप्बैक में वह रूप्बैक में नेटरी ना सब्सक्राइब कि ए ऐड़ेगे सबसे पहले हैं जाल जो तो ये वह कुछ्त है moss 59 सपने आएंगे उसके लिए कुछ ना कुछ मुं तो प्रसीज़ूत वोना चाहिए है, होना चाहिए है, आप देखो दोस इस प्रोसीजिजर के लिए सब से पहले इसमें क्या करा, Router 1 ने बताया कि मेरी राउटर डी है, 1111, Router 2 ने बताया मेरी राउटर डी है 2222, Router 3 ने बताया मेरी राउटर डी है 3333, Area 0 में, और राउटर 3 की एरिया 1 के लिए भी राउटर आइडी दो 3333 है। राउटर 4 की 4444 एरिया 1 के लिए। और राउटर 5 की एरिया 1 के लिए कितनी है। 5555 और एरिया 2 के लिए भी इतनी है 5555 यहां तक कोई शक किसी को? Sure? Good. अब देखो यार. दोस्त यहां पर जो यह 1 का नेटवर्क, 2 का नेटवर्क और 10 का नेटवर्क अगर 1 और 2 एक LAN है। तो वह इंफ्पमेशन तो सेरफ मेरी एरिया 00 में ही है ना। राउटर 1 ने बताया कि मैं 111 रूट 2 ने बताया मैं 2222 3 ने बताया मैं 23333 हू। तो आप एरिया 0 और एरिया 1 के बीच में इंटरमीडियेटर कोन होगा। आप सबसे पहले देखो। आरवन ने जब बोला कि मैं 111 उनको अपने आपको एडवर्टाइज कर रहा है कि नहीं कर रहा। लिंक, स्टेट, एडवर्टीजमेट बोल सकता हूँ उसको। है ना। तो सबसे पहला होता है दोस्त LSA1 LSA1 जिसको हम बोलते है राउटर LSA ठीक है अब राउटर LSA के अंदर क्या होता है कि राउटर ने बोला कि मेरी राउटर आइडी ये है अब दोस्त इसके बात है LSA Type 2 LSA2 जिसको हम बोलते हैं Network LSA ठीक है अब Network LSA के अंदर क्या होगा कि राउटर 1 में Area 0 में Area 0 में Network है 10 का है ना और अगर 1 और 2 LAN है तो वोगले Networks भी है हाँ के ना तो सिरफ यही वाली information रही Network LSA में कि Area 0 के अंदर कौन कांगों से Networks है सही बात है को नेटवर्क एले से इसको एड़ उसको बता रहा है इसलिए तो हमें डिर बनाया गया था ना याद है कल की बते यह बनाया इसलिए गया था कि बंडिया इसको बता सके अब ऐसे ही अब देखो मुझ्य की बात एर्या जीरो की एड़िवर्टेस्नेंट्रफ एर्या जीरो में यह नीं मेरे हुए पहँ पी जाए पेडियर में यह बहुति हुए यह वार्यर ओर वह है ना बीच पे इंटर्मीडियेटर अब देखो एरिया बॉडर राउटर क्या करेगा वो एरिया बॉडर राउटर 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 3 जो एरिया 0 और एरिया 1 के बीच में वो एरिया 0 के एलसे 1 को एरिया 1 में as a LSA 3 समराइज as a LSA 3 एड्वटाइज करेगा इसके राउट को यहां पर समराइज कर देगा और एरिया 1 के एलसे 1 को एलสे वान के जो एलसे 1 बने नहीं यह राउटर एलसे उसको यहां पर समराइज कर देगा एड़टाइज करेगा Summary करके Advertise करेगा ना उनको तो इसलिए दोस्त LSA 3 अपने पास होता है क्या Summary या Summarized LSA ठीक है ये भी Advertise भाई Summarized LSA जो है रुप जट डियार का कोई काम नहीं है भाई जो Intermediator है भाई इंडिया का Prime Minister है Prime Minister है अच्छी बात है अगर India का Prime Minister शुध हिंभी बोलता और कोई भाउचा नहीं बोलता और China का Prime Minister शुध हिंदेज बोलता और कुछ ली बोलता तो दोनों तो आप इसने कर सके हैं ये अपनी साइट से बोलता रहएगा कि चाइनिज को हिंदी में के नवर्ट रगे इसको बताएं तभी बात कर सकते हैं वो तभी बात कर पाएंगे वो मेरे पूरी बात तो सुन कि ABR के पास अब क्या है ABR के पास एरिया 1 के भी LSA1 है और एरिया 0 के भी LSA1 है है के नहीं है इसके LSA1 को यहां पर as a LSA3 अड़ोटाइज करेगा और इसके LSA1 को एरिया 0 में as a LSA3 अड़ोटाइज करेगा जिसके वो information आपस में इंटरचेंज होई के नहीं होई हां LSA1 में Router1 ने वोला कि मेरी router ID 1111, Router2 ने वोला मेरी router ID 222 Router3 ने वोला मेरी router ID 3333 ठीक है और एरिया Router1 ने मिशल Va Broker Area 0 वालो को बताया Router2 ने मिशल Va scores Area 0 वालो को बताया और Router3 ने मिशल Va mango考 कोई प्ताया लोकिन Router 3 अपनी ls अपनी ID 3333 area 1 में तो बताएगा बस वो है तो खेर नि कर रहा बता रहा है क्योंकि उसकी एक तांग हिंदूस्तान में एक तांग पाकिस्तान में है तो बही ओंजensing पताएगा पाकिस्तान यग है और बाद में लचतंतने इसकी बाचुन करने के लिए इसकी वाशाग अगर आप आने से अपने जो मैं बोल रहा हूं और एक अओर जो इस निट्सक्राइब कोन से और एरिया में है DR ही बताएगा अगर एक area में 2-3 DR है मतलव 2-3 net work अलग-अलग तो 2-3 network के 2-3 DR होंगे तो हर एक DR बताएगा आध या ना तिर अपने ही area के अंदर रहता है तिरल अपने ही area के अंदर रहता है अब summary LSA देख लो रोट संब one area पसब अनजितीन summary LSE, एक एरिया, एरिया 0 के जब एरिया 1 में जाते हैं, तो summary LSE बन के जाते हैं, यही बोला मैंने, और उसको summary LSE एक हो, मतलब इसकी बाशा को उसमें convert किसमें गरा translator ने, translator मतलब जो intermediator है, अब area 0 और area 1 के बिच में intermediator तो विचारा ABR है, तो it is sent by area water route, सेम बाते हैं, यह टीन LSE समझ में आए हैं, पक्का सबको clear है, हाँ, जीव, क्यों नहीं आता, क्यों नहीं आता, एक राउटर फुही का घ्रन, एक लाइक एरिया 0 में, एक लाइक एरिया 1 में है, तो वही तो इसको यहाँ पर अड़टाइज करेगा, समझ बनाके, और area 1 को area 0 में summary and LSE से बनाके अड़टाइज करेगा, हाँ, उसकी एक लएक लएक लेक अड़टाइज में है, तभी तो वो ABR है, यह टीन चीज़ clear है, अब एक चीज़ समझ हाँ, एक एरिया में एक सैठा DR होसकते हैं लेकिन नेट वर्क में एक सिछाद़ डी-र हो सकते हैं क्या मतलब क् arsen करें हैं बाइ, सारे राउट एक, जो मेरे नेट वर्क में, मेरे एक एरिया जीरो में मेरे रफ़पद वर्क है मानले 12 का नेटवर्क है और 12 का नेटवर्क है तो नेटवर्क है, तो नेटवर्क है तो नेटवर्क है, वोलनेदे मेरे को, A1 की बात नहीं हो रिए कि कि वहापर एक सीरियल है, समझानी को आवंगा, चलिए मैं दूसरा बसारा हूँ, बुप जा, एरिया जीरो के अंदर मेरे पास बारा और तेरा के दो नेटवर्क है बारा के नेटवर्क के लिए राउटर A है राउटर 1 एडियार तेरा के नेटवर्क के लिए राउटर 3 एडियार ठीक है ठीक है तो फिर सब ने अपने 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 राउटर ले से तो बनाए है ठीक है अब, एरिया 0 के अंतर, 2 DR, दो नेटवर्क है, तो में 2 DR होंगे ना, मैं मान रहा हूँ कोई ठीरियल नहीं है, यह LSI network अर्वना डूर्टी के बीचे है, तो वहां पर मेरा, जो मेरे 12 के network के लिए, जो मेरे DR होगा, वो अपने network को अटवर्टाइस कराएगा, और जो 13 के network के ल हो गए तो नेटवर्क एलेसे मेरे पास में दो बन गए ना, एक बारा के नेटवर्क का एलेसे है, जिसको ने अड़िवर्टाइज कराया hack Pike नेटवर के लिए से सेंट भाई जियार विपिन दाई एरिया तिरफ अपने ही एरिया के अंदर अंदर बस इस चीज को मत बूल जा न चलो होगे अब देखो एक चीज समझो दोस्त कि ये एक बहुत अच्छी चीजा जो हमें समझनी है पहले देखो दोस्त OSPF के लिए RIPP के जो राउटस आएंगे वो Redistributed Routes होंगे Redistributed मतलब किसी और भाषा को मेरी भाषा को मेरी भाषा में External routes, क्या कहलाएंगे? External routes, external routes मतलब redistributed routes, यह लो Redistributed routes का मतलब क्या है? External routes समझे हो के नई समझे हो? सभी लोगों को clear है यह? ओके चलो आप देखो दोस्त, यहाँ पर यह router ASBR है router 6 router 6 ASBR है तो यह R1, R2, R3, R4, R5 इनको कैसे पता लगया कि कौन है? उसना कोई प्रसीजर तो होना चाहिए कि उनका भी पता लगया कि Redistributed routes तुझे कौन देगा? Redistributed routes तुझे 6.6.6.6 देगा उसकी router ID तो वही है? router 6 की router ID 6.6.6.6 है ना? तो उसको यह तो पता लग रहा है कि तिर को यह वाले routes जो है वो R6 देगा 6.6.6.6 देगा लेकिन R1, R2, R3, R4, R5 इनको यह information देगा तो देगा कौन? कि ASBR गो है? हाँ, फोन बुला? कोन बुलाई? हाँ, बिल्कुँ सही बोलाई ABR बताएगा ABR बागी सारे routers को बताएगा कि भई ASBR कौन है? ठीक है? ठीक है? तो उसको हम बोलते हैं क्या? Autonomous System LSA मतलब यह है मेरे पास अब LSA 4 Autonomous System LSA ठीक है? इसमें होता है कि ABR tells that who is ASBR ठीक है? ABR सबको बताएगा कि ASBR कौन है? जो router 5 है वो बताएगा router 4 को और जो router 3 है वो बताएगा router 2 और router 1 को सबी को clear है बाग? शूर? रॉकाब? रॉकाब रॉकाब अब देखो LSA 4 क्या होता है ही चिसोन में आईए ABR बताएगा कि ASBR की router ID क्या है ABR बताएगा कि ASBR कौन है कौन है का मतलब है उसकी router ID सही है? आप देख लो फिर ठीजी लास्ट बात 5 पे टाइप का LSA क्या होगा? यह जो सारे के सारे redistributed routes है ना external routes है ना बस तो फिर यही LSA 5 है LSA 5 is LSA type 5 is called external LSA external LSA यह सारे के सारे external routes है और यह external routes किसने generate करे हैं? ASBR ने generate करे हैं तो मैं बोल सकता हूँ generated by ASBR और advertise किसने कराए है? नहीं generated और generated by ASBR and advertised by ASBR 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 ने ही तो बाकियों कोई बताए है भाई ASBR ने generate करे है तो वही तो बताएगा अब जो LSA 4 था वो ABR ने generate करा है ABR ने generate करा है कि LSA की ASBR कौन है तो उसी ने तो दिया है अब जब external LSA generate ही उसमें करे हैं तो advertise भी करेगा भाई information मुझे है तो information मैं इंटर्चेंज करूँगा ना यार मैं ही तो information इंटर्चेंज करना स्टार्ट करूँगा लेकिन information मुझे है और information exchange कर रहे है निखिल information exchange कर रहे है निखिल अन्मोल उसकी बात अन्मोल ने सुन ली और अन्मोल मुझे बता रहे है कि यह कर दिया वह कर दिया मैंने counter question कर रहा फिर उसमें आपने क्या करा मैं मुझे नी पता तो वहाँ पर तो कोई solution निकला ना मेरे पास LSA 5 को generate करा ASBR ने तो ASBR ही है अन्मोल भी करा रहा है लो पढ़ दो contains ASBR router ID and sent by ABR external LSA contains external routes which are redistributed into OSK यही बता है मैंने जो routes OSK में redistribute हुए वह ही तो है ना यहापर और उसको किसने generate करा है और sent किसने करा है ASBR यह हो गए मेरे 5 LSA समझ में आईए 5 बते फिर से पढ़ना चाहोगे इन चीजों को एक बार लो पढ़ लो दो दोस्त एक जीज होती है मेरे पास process ID ठीक है process ID क्या होता है it's a decimal number और इसकी range क्या होती है एक से 65535 right process ID tells that how many networks or routers are in same administrative unit ठीक है आप देखो याद जैसे कि यह मैंने बनाया R1, R2, R3 ठीक है तो अब यह R1, R2, R3 सब किसम मेरे area 0 के अंदर है न दो तो अगर यह area 0 में है तो हाला कि इसका कोई significant 3 आप चाहो तो इसको कोई भी number दो और चाहे पर सेम process id दो कोई फरक नी पड़ता but still I would recommend कि यह R1 और R2 यह दोनों के दोनों area 0 को belong करते हैं तो इस पर आप देदो process id number 100 ठीक है जो router 3 है यह area 0 और area 1 के बीच में है तो इस पर देदो आप process id 10 यह कोई hard and fast rule नहीं है यह सिरफ एक मेरी recommendation है यह personally मैं भी यह करूँगा अगर मैं जब भी network बना रहा हूं तो मैं personally network ऐसा ही बनाऊंगा जो एक area में उनको एक में रखा अब देखो यहां पर मैंने यह क्या करा है मैंने यह वाला network दिया है 45 का network है नहीं यह router 4 पे 45 का network area 1 के अंदर है इस network यहां पर router 1, router 2 पे आपने 10 करेंट हो देदिया area 0 में और router 3 पे आपने 10 करेंट हो देदिया area 1 में तो वो कभी neighborhood अपनी करेंगे वो मुझे दिखाएगा area id mismatch क्या दिखाएगा area id mismatch ठीक है ठीक है ठीक है और एक बात और एक router पे एक से ज़्यादा process id हम लोग run नहीं कर सकते process id मुझे बता रहे कि कितने routers मेरे same administrative unit में मेरे को पता है कि अगर मेरे process id 10 में दिक्कत आ रही है तो मतलब area 0 का कोई नहीं router area 0 का router है फिर में उसकी router id देखूंगा उसकी router id 2222 मतलब area 0 में 2222 वाला router सही करो से समझे एक बात और दोस्तों एक चीज़ होती है subnet mask है ना subnet mask मुझे क्या बताता है कि how many bits are network bits and how many of them are host bits in an IP address right or wrong network bits are represented by host bits are represented by बस एक चीज़ होती है wild card mask ठीक है wild card mask में network bits are represented by 0 and host bits are represented by 1 मतलब इसका inverse हो गया ना यह तो इसलिए दोस wild card mask को को मुझे inverse subnet mask भी बोल सकता हूं समझ में आई यह बात wild card mask को I can call है inverse subnet mask am I clear good अब देखो यार कोई भी एक valid subnet mask बोलना मेरको 192 subnet mask बोल रहा हूं मैं 255 dot 255 dot 248 dot यह एक valid subnet mask है अब देखो कैसे बना है सब कुछ बनता ना दूसरे octet में भी दूसरे octet में 128 plus 64 192 192 plus 32 224 है ना plus 16 240 plus 8 248 ऐसे बना है अब इसका inverse subnet mask कैसे बनेगा यही बनेगा इन सब को जोड़ना कितना हैगा इन सब को जोड़ना इन सब को 1, 2 & 4 और इन सब को यही बनेगा तो दोस्त इस वाले subnet mask का inverse subnet mask यह होगा अब इसको inverse subnet mask बोलने का reason यह है technical कि network bit यहाँ पर 1 थे और यहाँ पर host bit 1 हो गया network bit यहाँ पर 0 से रिप्रेजेंट करते थे और यहाँ पर network bit को 0 से रिप्रेजेंट करते थे और यहाँ पर network bit को 0 से रिप्रेजेंट करेंगे अब देखो अब देखो इनवर्स अबने मास्क में एक निकालने का यह दो टेक्निकल तरीका जो इना करता है बताता हूं एक सिंपल सस्ता तरीका के लिए को यह दो और मैं बाता ओहले समझे लेकिन प्लीज I suggest you कि इसको अगर आप टेक्निकल तरीके से याद गरो कि तो जाद समझदारी कहलाईगी तो ही समझदारी कहलाईगी समझे अब वाइल्ड करण मास्स का कंसेप्ट क्यों देया गया क्योंकि दोस्त अगर मैं इस चाहता हूं कि सिरफ यही वाली IP डिफाइंड हो तो मुझे यह वाला समने मास्स लिखना पड़ता है ना लेकिन प्राक्टिकली स्पीकिंग यह वाला समने मास्स को इन्वैलिट होता है है ना तो इसलिए मैं क्या लिखूंगा जो मैं यह वाला वाली कर्ण मासलेrdfest हो सिरफ में एक सिंगल को ही और्विटाइज करा हों वहले ज्यरो कि नाट विच इडो मतलम इट इनाट वी चैंज इट कें नाट वी चैंज अन इटकेán then सब चीज आ गालई ना जीरो मतलम इट यह नाट भी चैंज और सब्सक्राइब लगाते हैं यह जगाते हैं सिक्रेटी डोमेन में जाओगे तो आदे ज्यादा जगा पर यह यह वी उसके है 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 जो कि यह जो अब इसका कमांड सिंदेक्स देखें जरा दो इसका कमांड सिंदेक्स किया रहेगा देखो राउटर ओस्पिए और उसका प्रॉसेस आईडी ठीक है बस एक बात याद रखना प्रॉसेस आईडी में क्रीक को राउटर पर एक से ज्यादा प्रॉसेस आईडी केन नौट बीप्लायएड ओं अ एक राउटर पर एक से ज्यादा प्रॉससाइडी प्लीज मत चला देना वरना फिर मैं यह भी बदाऊंगो कि यह ट्रबल्शूट कैसे होगा ठीक है OSBF एनेबल किसी भी राउटर पर सिरफ एक ही प्रॉससाइडी चलेगी एक प्रॉससाइडी की अंदर आप को आडवरटइस करा सकते हो लेकिन ऐसा बत करना कि डिफरेंट एडिए को एडवरटईस कराने के लिए आपने डिफ्रेंट डिब्र प्रॉससाइडी चला दिए वो प्ती कहला ही समझ में आई मेरी बाद नहीं आई एक राउटर पे एक से एक प्रॉसेस आईडी के अंदर आप मल्टिपल एरिया को एडविटाइज करा सकते हो कि इसके ओपर मैंने चलाया एरिया को प्रॉसेस आईडी 10 चलाया में राउटर 3 पर तो मैं बोलूँगा कि भई इस पे यह 10 का नेटवर्क दो तेरा है भई आएरिया 0 में और ये वहला नेटवर्क दो तेरा है 34 का वो है एरिया 1 में वो काम करेगा लेकिन कभी ये सोचो कि area 0 के लिए process ID 10 डिफाइन कर रहे हो और area 1 के लिए process ID 11 डिफाइन कर रहे हो तो command तो वो ले लेगा लेकिन बाद में न success निमिलेगी कभी area 0 में सारे routers पर चाहे वो area 0 के है चाहे वो area 1 के है यहाँ पर R1, R2, R3, R4, R5 दिख रहे हैं हमें चाहे तो सब पर same process ID दे दो चाहे तो सब पर अलग-अलग process ID दे दो कोई फरेक नी पड़ता तुमारी इच्छा है खुद की इच्छा है बट मैं क्या बोल रहा हूँ personally मैं recommend कर रहा हूँ कि आरवा नारट पर मैं एक नंबर चलाओंगा क्योंकि वो completely area 0 को भी बिलॉंग करते हैं तो मैं 100 number चला दूँगा यह 1 और 0 के बीच में तो मैं इस पर 10 चला दूँगा यह दोनों के दोनो area 1 को भी लॉंग करते हैं completely तो मैं दोनों के ओपर number 1 चला दूँगा process ID समझे clear हुआ आगे चलू नहीं हुआ जो router 1 और router 2 completely area 0 को भी लॉंग करते हैं तो मैं process ID 100 चला दूँगा क्योंकि 0 तो process ID होती नहीं range तो 1 से 655 355 पर होती है R3 जो area 1 और 0 के बीच में इस पर 10 चला दूँगा और router 4, router 5 completely area 1 को भी लॉंग करते हैं तो मैं इस पर process ID 1 चला दूँगा कोई hard and pass rule नहीं है जो तुमारी इच्छा हो वो चलाओ ज़रूरी नहीं है कि जो मैं बोल रहा हूँ वही चलाओगे जो तुमारी इच्छा है वो चलाओ मैंने वही तो बोला कि मैंने यहाँ पर 5 router थे क्या है पांचों पर same process ID चलाओ क्या है पांचों पर अलग अलग चलाओ कोई भी किसी से मैच ना करें चला लो मरजी है आपकी अब इसके अंदर दोस्ताम एड़टाइज कराते हैं नेटवर्क वेज़ डारेक्टली कनेक्टेद नेटवर्क की ID बेज़ उसका वाइल्ड कार्ड बेट्स हाँ बेट्स और मार्स यह की बात है पाई टैंचन मतले बेज़ नए प्रोसेस आइडी इसके डिफाइन करतो दिए स्पेस एरिया स्पेस एरिया का नंबर मतलब एरिया की ID कि समझे बात को कि यह कमांड है जो लिखना चाहते हो यह कमांड को लिख दो पिड़ेज़ आ प्रैक्टिकल परफॉर्म करते हैं कोई लिख रहा है कर्दू परफॉर्म कर्दू दे उसको यह दो यहां पर मैं चला रहा हूं मान लो OSPF area 1 तो process ID 1 चला दूँगा ठीक है यहां पर मैं चला रहा हूं मान लो OSPF area 2 तो process ID भी 2 चला दूँगा लेकिन ऐसे कैसे चला दूँगा यहां पर बस area 2 रहेगा क्या भाई process ID चला लो सेम दे सकते हो कोई शुन यह भाई तुम्हां क्या क्या प्रोई question पूछ रहा हूं router 3 वान और 0 के बीच में तो मैं यहां पर चलाँगा process ID 10 यह लो नमबर 10 यह जो है यह मेरा area 2 और 1 के बीच में तो यहां मैं चला दूँगा नमबर 12 ठीक है और यह जो है विचारा नीचे वाला अर्शेक्स अर्शेक्स मेरा ASBR है तो इस पे मानलो मैंने चला दिया नमबर 1000 यह आपका कोई नमबर है तो वो पता दो वो चला दूँगा है पूस्मिल्ला 10 111 यहां पर 10.1.1.1 IP होगा यहां पर IP होगा 10.1.1.2 यहां पर IP होगा 10.1.1.3 और यह नेटवर कौन सा रहेगा 29 30 थोड़ी हो सकता है तो तीन के अंदर 30 कैसे आएगा वर उसमें दोड़ी होगा अब उसके लावा यह लो यार राउटर 1 पर लूप बैक है 1.1.1.1 राउटर 2 पर लूप बैक है 2.2.2 राउटर 3 पर लूप बैक है 3.3.3.3 उसको मैं इस वाल एरिया में डाल रहा हूं इसले वो थोड़ा सा विचार इदर है राउटर 4 पर लूप बैक है 4.4.4.4 5555 सही है अब यहाँ पर 10.1.1.0 का नेटवर्क था यहाँ पर 3 से 4 की बिच में 34.1.1.0.30 का नेटवर्क है यहाँ पर नेटवर्क है माल लो लेटट भी लेट भी लेट भी लेट भी अगराव पर 7 पर भी एक लूप बैक है अब इसमें दो सबसे पहले आई पी अड्रेसिंग कर दूँ दरा अब देख रहे यह इसको नहीं देख रहे अपनी थोड़ा किया आज़ा वहाँ की शेयर्स खाल ली है अब सब को दिखेगा मुझे पता है तरह कर लोलेशत रेचे कर फॉपारण पांप को जले दुए आदक बैक है अड्र जीटायो फिछल्ट हिए वन दिखिता है वल्या पिछ्सेषक्योअ पिछिए वन impressed आघ कर के चलाई जाना इस उर अरच य। कि यार बंदा बना सब्सक्राइब कि अधिक आर वन पे चलके तरह कंफिग्रेशन करता हूं देख रहा है ने मैं से ही सबको क्लिए रिए कि अधिक कि अधिक कि क्रिक चल्स हम अधिसने बना सब्सक्राइब गल्मकोर्म ऐग खया। थे रिविक था दो कि यूचाहिंछ आम कि तकह भई है दोडकर राघेधा जेले वाधिक त्टक्व बिल्वेशा फक्राइबेबेबेबेबेबे रिक करका लिए भाब से रिक रिक रुट भाब प्रिक रिक रुट करा द्री प्रिक रुट कि अंप्रि Webs आइ, अर्ज रचग, अंपस्ट आपयवा हुआ कि अजित कि अपयवा, आवे कि अपया है gef Алَّ flowers, Kerry let's move to router 4 interface serial 10 and also interface F00 this is my IP address 45111 done loopback or interface loopback 1 R5 per chaloke interface F00 IP address and also interface F01 IP address 56111 and also loopback 1 let's move to router 6 interface F00 IP address no shutdown and also loopback 1 with IP address off and also loopback and also interface serial 10 IP address 76 and also interface serial 10 IP address 76 and loopback 1 and loopback 1 and loopback 1 and loopback 1 तुछ आई पी इंटरफेस क्रीज और आप देखो दोस्त पूजिए चाहिए नवाई आप देखो दोस्त आर वन पर जाकर के मैं क्या लगाना चाहता हूं वेज़ पेट ना वेज़ पेट अपर नेटवर्क कौन सा पहले तो टेन वन वन जीरो फिर उसका वाइल्ड कार्ड बिट्स क्या होंगी मैंने लगाया है वो मैंने लगाया है 10,1,1,0 को 255,255,255,248 लगाया है ये आएगा समझ में आएगा कैसे आएगा कर दो फिर 0007 इन एरिया 0 यही दोनों है ना बस हो गया एक्सिट राउटर बन पे हो चुका है अब चलो आप राउटर टू कर के पास राउटर ओएस पीए इस पे एक दूसर तरीका बताओ इसे इंपलाई करने का या फिर आर पोर पे उस तरीके से अपलाई करेंगे तरीक है राउटर ओएस पीए प्रॉस्टाइड है इसमें भी फिर नेटवर्क टैन वन वन जिरो बातब है और उसके रावा मेरे पास क्या है नेटवर्क अप्रॉछ टू तू तू जिरो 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 और यह दिखा रहा है यह देख लों क्या दिखा रहे लोडिंग तो फुल लोडिंग ड़न लोडिंग दन हुई है इसलिए लोडिंग से फुल स्टेट में आया है वो अब आप देख सकते हो यहां पर शोग आई-पी ओ-एस-पी एफ नेवर्ड वाई 1111 इसका नेवर है प्राइलिटी वन है और 1111 के साथ फुल स्टेट है और 1111 एक DR है हाँ है ना 1111 के पास एड्रेस कितना हो चुक है 10111 IP है नो आप पर तो और वो एफ पास इतने जिरो जिरो पर है नेवर्ड शिप इसने अपने आप बनाई है कि नहीं बनाई है किसी को कोईश है किसमें अब देखो शोग आई-पी ओ-एस-पी डेटाबेस अब देख रहा है ना विख रहा है यहां पर ओ-एस-पीफ राटर विद ऐडी तूटूटू तूटूटूनु इस पर प्रॉसेस इडी कितना चल रहा है हंट्रेड अब देखो दोस्कित यह है राटर लिंक मतलब राड़र ऑडर एरिया 0 राव्टर आ है यह जिए राट्र में करें 1111 मतलब राउटर ने अपने आपके राउटर आईडी को एड़टाइज करा है कि नहीं करा है अब 2222 है उसको एड़टाइज किसने करें 2222 ने खुद करें इतने से मिलिसेकेंड हो चुके हैं बने हुए सीकुन्स नमबर इस थ्री राइट और इसके अंदर डो दो लिंक अकाउंड मतलब एक तो फास ही तने जीरो-जीरो पर चल रहा हूं इर एक लूपग वन पर चल रहा है है ह्ना दो लिंक्स पर चल रहा है न और तू-टू-टू-टू पर भी दो ही लिंक्स पर चल रहा है है न और अब है मेरे पास नेटवर्क LSA for area 0 मतलब LSA 2 LSA 2 होता है नेटवर्क LSA तो नेटवर्क LSA में मेरे पास नेटवर्क है 10-1-1-1 का सिरफ और उसको advertise कौन कर रहे है 1-1-1-1 क्योंकि 1-1-1 वरी तो DR है तो DR नहीं advertise करा है कि नहीं करा Age 52 है Sequence No.1 है सही है R3 पर चलके करूं configure आजो फिर R3 पर चलो बोलो router OSPF 10 नमबर चलाए है मैंने कि 1 और 0 के बीच में है फिर यहाँ पर क्या चलाओ नेटवर्क कौन सा 10-1-1-0 0-0-0-7 in area 0 सही है न आप देखो do show IP OSPF neighbors अभी यह X start state में है दोनों के साथ में X start state में है न अब यह full state में आ गया न और full state में 1111 कौन है DR और 2222 कौन है BDR जबकि अगर आप 1 पर जाओगे या 2 पर जाओगे तो या 2 पर करा था ना पर इसलिवार 2 पर ही देख लो show IP OSPF neighbor 1111 है DR और 3333 है DR other सही बात है यह यही बताया था मैंने यही चीज़ दिखा रहा हूँ मैं आगे चलू अब दोस्तों router 3 पर मैंने यह वाला network पर advertise कर दिया लेकिन मुझे इधर देख ले उसके मूँपे कुछ ने लिखा लेकिन मुझे 3 का और 34 का network भी advertise करना है ना भी करो फिर network of फिर रुक जाओ यह network of 3333 0000 in area 1 3333 area 1 में दिखा रहा हूँ मैं और साथ में network of 34.1.1.1 00.00 slash 30 है तो क्या आएगा 3 3 255 में से 252 माइनस करते हैं 256 में से नहीं 3 आएगा area 1 हो गया अब देखो दोस्त अब आप लोग दरह यही पर रन करो do show IP OSDF database आप देखो area 0 का ही दिखा रहा है ना भी area 0 के अंदर 1 2 और 3 यही तीन router है router LSA में और network LSA में सिरफ 10 का ही network है लेकिन area 0 के अंदर summary LSA मतलब summary LSA मतलब जो मेरे दूसरे area से आ रहे हैं हाँ है ना 3 3 3 3 3 मेरा area 1 में अड़र्टाइस करा है तो area 0 में वो as a summary LSA की नहीं आ रहा भाई यह देखो area 1 के लिए 3 3 3 3 3 कौन है एक 3 3 3 3 3 एक router LSA area 1 के लिए लेकिन area 0 के लिए summary LSA से आ रहा है ना बस यहीट मैंने बोला था area 0 के लिए area 0 के लिए 3 का network एक summary LSA है 34 का network के summary LSA है क्योंकि यह दोनों के दोनों 3 और 34 यह दोनों के दोनों यहाँ इसको belong करते area 1 को area 0 के लिए दोनों चीप LY inार्य है कि नहीं आ रही है और यहाँ पर area 1 में प्री का network router एले से आ रहा है network of 1 network of 2, network of 10 ये तीनों के तीनों किसको belong करते है area 0 को तो area 1 के अंदर ये as a summary एले से आ रहे कि नहीं आ रहे 1, 2 और 10 आ रहे हैं और इनको advertise किसने करें 3333 ने क्यों करें क्योंकि 3333 एक ABR है, ABR ही उसको advertise करता है आई कि नहीं करता है, वही चीज़ दिख रही है कि नहीं दिख रही है आगे चलू या नहीं चलू चलू अब दोस्त राउटर 4 पर चले राउटर या मैं एक दूसरा तरीका बताता हूँ आपको इसको advertise करने का ठीक है, एक दूसरा तरीका क्या है कि सबसे पहले तो दोस्त आपको router OSPF process ID लिखना पड़ेगा ठीक है फिर आप यहाँ से सीधा कर दो exit यह router configuration mode आती है न router configuration mode से आपने exit कर दिया आप आप इस router के global configuration mode के अंदर आ गई हो यहाँ पर आप जाओ interface space serial 20 में मान लो किसी भी interface में जाओ पर interface configuration mode के अंदर आप जाकर कि क्या लिख दो IP इस IP पर OSPF चलेगा जो भी इस interface पर IP है न उसके ओपर OSPF चलेगा कौन सा वाला वही जो मैंने process ID डिफाइन करी है वही वाली और वो कौन से area को belong करेगा 1 को 0 को 2 को या कुसको सही है सही है IP OSPF process ID and then area area ID इस तरह से advertise करूँ मैं R4 पे मैं आपको यह लिखने का time दूँगा पहले एक बार इक बार प्रैक्टिकल पर फॉर्म कर लेखे R4 पर चलो router OSPF क्या लिखो process ID 1 है exit गर दो simple फिर जाओ आप इंटरफेस सीरियल 1 0 में इसमें IP OSPF 1 area 0 हो गया do show IP OSPF neighbors मैंने वहाँ पर 34 का नेटवर्क अनुटाइस करा था नहीं करा था the receive invalid packet mismatch area ID from backbone area must be a virtual link but not proud from 34112 do show run type command section OSPF सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को एरिया वन में एडवर्टाइज कर रहा है और राउटर फॉर पे भी मैंने राउटर फॉर पे भी मैंने इंटरफेस सीरियल 1-0 को मैंने एरिया 0 में अडवर्टाइज कर दिया गलती से नो आई पी वेस्टेट वन एरिया जेरो बट आई पी वेस्टेट बान एरिया वार्ट वॉश्व आई पी वेस्टेट नेवर्ट अब देखो फॉल सेट में आगे ना वो आगे है ना लेकिन क्या कोई DR BDR के बारे में कुछ लिखा हुआ है मतलब इस लिंक पे मेरे पास कोई DR नी होगा कोई BDR नी होगा सब्सक्राइब कोई प्राइब कोई प्राइब कर रहे हैं चलो अब देखनो दूश्व आई पी ओस्पा डेटाबेश् भाई यहां पर एरिया बन के आ रहे हैं भी तक एरिया जीरो के नहीं आए हैं अब इसके अंदर समरी नेटवर्प कौनकों से बार्न टू टैन वहीं आरे एरिया जीरो वाले हैं ना और परस्वाई चीज़ आपने सब्सक्राइब अब अगर आप राउटर 2 में जाओगे शो, आईपी, ओस्पेफ, डाटाबेस देख लो अब यहाँ पर एरिया जीरो के अंदर ही है ना, एरिया जीरो के अंदर ही समरी LSA में 3 और 34 के नेटवर्क आ रहे है अब यह 3-3-3-3 भी आ रहे है और उसका अरटाइजिंग राउटर भी 3-3-3-3 ही है हाँ यह ना, बस 34 का भी आ रहे है, 34 मतलब मेरा यह वाला नेटवर्क अब 45 को अरटाइज करू ज़रा यहाँ पर इंटरफेस, पास इटरनेट 00 में जाकर IP OSPF 1, Area 1, और फिर इंटरफेस, लूप बैक 1 में जाकर IP OSPF 1, Area 1, कर दिया शो आईपी OSPF Database Area 1 के लिए 3 और 4 है, Advertising Routers और Summary LSA में 1, 2 और 10 है, वही बात है अब ज़रा आप चलो Router 3 पर Do Show IP OSPF Database यहाँ देखो ज़रा, Command Area 0 में के लिए 3, 4, 34 और 45 वही यही चार है, अब तक तो Advertise Summary LSA और Area 1 के लिए Summary LSA को होन है, अभी भी 1, 2 और 10 है वही तीन है, और Router LSA में 3 और 4 हैं भी यह चीज़े समझ में आरी है, मैं क्या कर रहा हूँ ना पका, गुड R4 पर मैंने सब कुछ कर दिया, अब R5 पर चलो R5 पर R5 या पहले R1 पर ही चलोगा बाइ, R3 की एक लेग एरिया 0 में एक लेग एरिया 1 में है वह तो ABR है ना एरिया 0 के अंदर 3333 है समझ मरी क्योंकि 3333 जो है, यह चुपर है 3333 तो एरिया 1 में है ना भाई तो वहाँ दिखा रहा है और दूसरी चीज यहाँ पर 3333 को वह एरिया 0 में भी दिखा रहा है क्यों दिखा रहा है क्योंकि यह जो 3333 है इसकी राउटर आड़ी तो 3 रहेगी तो यह बोल रहा है 3 वाला राउटर की एक लेग एरिया 0 में और 3 वाला जो नेटवर्क है वो 3 वाला नेटवर्क वह एरिया 1 में है हाँ R1 पर चलो दूशो आई पी राउट देख लो यहां पर 34 वो दूसरे एरिया में है न है न तो वहां के लिए यह क्या दिखा रहा है IA IA का मतलब है इंटर एरिया ओस्पेफ इंटर एरिया साहें है न अब 110 इसकी एडी वैली होती है और 65 इस नेटवर करें पहुंचने की कॉस्ट कि शचाहिए जैसे नेटवर करें और सुस्क पर चलता हूं भाई 45 तक के सारे नेट्वर्क आ रहे हैं 45 तक के नेट्वर्क आ रहे हैं यहां तक के चलो अब चलते हैं मार 5 पे राउटर OSPF 12 exit कर दू interface fast internet 00 IP OSPF 12 area भाई यह F00 है कौन से एरिया में डालू area 1 और फिर interface F0 slash 1 यह है F01 इसको किस में डालू area 2 में और फिर मैं डालता हूं interface loopback 1 इसको भी डाल दू area 2 में हो गया अब देखो R5 पर do show IP OSPF sorry database भाई यह area 1 के लिए 3, 4 और 5 है मेरे route release से देख लो 3, 4 और 5 यह तीनों area 1 में यह ना ठीक है और उनको advertise भी वो खुद ही कर रहे है मतलब route release से मैं अपनी खुद की route ID को advertise कर रहे है की नहीं कर रहे है ठीक है दूसरी चीज network LLC से सिरफ 45 का network है यहापर 45 का network है और इसको देखो advertise कोन कर रहा है 4, 4, 4, 4, 4 हाँ है ना क्या इसने यहाँ पर यह 34 का network दिखाया नहीं दिखाया क्योंकि उसको किसी DR नेटवर्टाइज नहीं करा Summary networks में 1, 2 और 10 है जो area 0 को belong करते हैं हाँ है ना और area 2 के LSA में सिरफ एक यह लोता यही router है और यह खुद को यह advertise कर रहा है इंदर router LSA क्या चीज़ एक बार हो यह 5555 अपने हाँ को आटवर्टाइज कर रहा है उपर से क्या उपर से भाई वही चीज़ तो है जो मैंने पहले बोली router 3, 4 और 5 इन तीनों को यह खुदी आटवर्टाइज कर रहे है मतलब यह router LSA है उसके और network के लिए से कि इसके अंदर 45 का network है तो network LSA स्कंबर LSA मतलब 1, 2 और 10 जो इरिया दिलों को भी लोंगरते है क्योंकि उसको कि डी आर नहीं दिखाया तो इस network कोई DR नहीं है आप पर को पूछना सिर्फ यह question दो और आपने का पूरा बता दो का सृद्न सीदह मेरे को वही question पूछना है कि आ कि मैं इसलिए नहीं बोल रहाँ है मैं इसलिए इसलिए नहीं बोल रहे है आपको वह चीज़ पना है तो वही चीज़ बुल्वाने का क्या फाएदा है कि दो जीज़ बुल्वाओं ने आपको लगता है कि आपको नहीं थोल में आई है कि यह जीज़ हेल्फूल होती है दीरे दीरे पता लगेंगे यह बते अब आर फाइपर में कन्फिग्रेशन कर चुका हूं कर चुका हूं यह नहीं है अधिक्स पर आरिशिक्स पर राउटर ऊप्टर ओश्पी अबच्छ नंबर मैंने दिया 2 वन थाउज़द एक फिर नेट वर्क 56 110 0003 area 2 2 हो गया? अब यह 6 तो मेरा रिप में है न तो यहां पर तो अड़िटाइज मैं नहीं कराऊंगा नहीं कराऊंगा नहीं कराऊंगा ना? नहीं रिप मैं भी लगाई नहीं कराऊंगा 45 तक ही आ रहे हैं 56 का नहीं आएगा न उसके पास नहीं आएगा ना? 55 और 5 नहीं आएगा 56 और 5 नहीं आएगा क्यों? क्योंकि यह area 2 area 1 0 से connection नहीं है मुझे router 3 से router 5 के बीचे मुझे virtual link बनाना पड़ेगा पहली बात मैंने क्या बताया था उसी एरिया से शुरू होता है और इसी एरिया में खत्म होता है हाँ है ना? तो यह area 1 से शुरू हो के ONE मही खत्म हो रहे है तो देखो इसके लिए मेरे formula क्या रहता है कि सबसे पहले मैं बताँए क्युम्यद्पिस है area 1 से शुरू हो रहा ही ए area one is originating point फिर मेरा mode of transportation mode of transportation मेरा virtual link है तो मैं लिखूंगा area one से virtual link चल रहा है 5.5.5.5 तक destination तक मैं network bulls से अपनी गाड़ी में बैट कर घर जा रहा हूँ है आया ना मैं area one से virtual link के तुर 5.5.5.5 के पास जा रहा हूँ सही बात है देखो क्या रहेगा इसी process ID के अंदर मैं लिखूंगा area की ID फिर space virtual link space destination router की ID सही है यह समन्मेह है यह करूँ इसको अप्लाइज रहा और अपिस्टी बाइं राउटर करेंपिक्रेंट में ही चलेगी दोनों में चलेगी आर थ्री के area one से और 5.5.5.5 तक पहुंचेगा तुर वर्चो लिंक तुर वर्चो लिंक तुर वर्चो लिंक तुर पहुंचेगा 3333 के पास देखो सबसे पहले जाओ आप R3 के पास R3 के पास सबसे पहले कौन सी process ID चल रही है 10 चल रही है एलो router OSPF 10 के अंदर ही मैं वापिस गया कि मैंने बोला ना एक साधा processing ही चलेगी अब मैं area one से virtual link बना रहा हूं कहां तक ABCD मतलब router ID है उसका 5555 हो गया देखो डू इसलिए डू नाट है अब देखो डोस को लिंग से क्या होता है कि वर्ट्यूल पहली बात हो दो राउटर पे एक चीज़ की बहुत दूर्ट होते हैं नेबर्शिप बनने के लिए ये टाइमर्स देख रहे हैं और हेलो टाइम अगर आपके राउटर पे हेलो टाइमिंग मैच नहीं है इंटरफेस पे तो कभी नेबर्श ही बन सकते हैं वर्च्वल लिए हैं यहां पर 10 है यहां पर 12 है दोनों में चेंज हो गया नेबर्शिप आप देखो इसका मतलब क्या है कि मैंने जो आपको इंफोमेशन दी है तो मैं आपसे 40 सेकेंट तक आपके वेट करूँआ कि आप देखो अगर आपे नहीं दिया तो मैं नेवर्शिप ब्रेक करते हूँ अब देखो आ यार एक बात है अगर वर्ट्यूल लिंक के थूर राउटर 5 बी आपके सीफ़ोल एक्सेंज करेंगे लो तो चीपी कोई सेंस बनती है वर्चुल लिंक है तो राउटर 3 अगर राउटर 5 के साथ में हेलो एक्षेंज कर रहा है तो बेशिकली जा तो वो राउटर 4 के थ्रू ही रहा है ना बिन वासरे traffic congestion सेट हो गया इसलिए डोस्ति हμों वर्चियर विंक के थ्रू कभी भी घcano मैसेज़ नहीं होतें हैं हेलो मेसेज़े सप्रेस कर दिये जाते हैं, सप्रेस मतलब ख़टम कर दिये जाते हैं हेलो मेसेज कभी भी वर्टोल लिंक के थूँ नहीं जाते हैं R3 पे मैंने भी वर्टोल लिंक बनाया था R3 पे तीन रौटर पे चल रहे से न, तीन लिंक थे न भाई F00, Serial 10 और Loopback 1 इन तीन लिंक्स के ओपर ही चल रहा था ना OSPF अब देखो मैंने R3 पे एक Virtual Link बना दिया दोस्त तो अब देखना ज़रा है आपर पहली बात तो यह डाउन है अब देखो Do, Show, IP, OSPF, Neighbors वही तीन नेवर है Do, Show, IP, OSPF, Database 3-3, 3-3 है Link count अभी तक 1 ही है ना Area 0 में है ना और Area 1 में भी link count अभी 1 ही है ना है ना अब मैं R5 पे चलके भी Virtual Link सेट कर दूँ एक बार यह बोल रहा है कि नेवर 6666 ने मुझे send छोड़ो, नहीं आ रहा Received Invalid Packet, Build LLS Check Sum छोड़ो जोड़ो जोड़ो यहाँ पर मैं गया, कौन सा मेरा चल रहा था Process ID 12 Router OSPF 12 Area 1 से Virtual Link चल रहा है कहा तर साही है साही है अब जरा चलना R3 पर यह लबए आप आप है यह देखो आप इसका नेवर 5555 भी इसका नेवर है यहाँ पर लिखाव है DNA DNA मतलब Do Not Age पहले यहाँ पर Link सिरफ एक दिखा रहा था ना अब जब यह बन गया है तो यह Link दो दिखा रहा है DNA Bit का मतलब होता है दोस्त Do Not Age Bit Do Not Age क्या है कि हम दोनों आपस में Hello Hello बोलना बंद कर देंगे C Do Show IP OSPF Neighbors मेरा नेबर 5555 भी है फुल स्टेट में है इंटरफेस कौन सा है Virtual Link Zero यहाँ पर टाइमर कुछ भी दिखा रहा है क्या और यहाँ पर DR BDR भी नहीं होगा फिर तो क्योंकि वो Virtual Link के थुरू है समझे बात को आप ज़रा रन करो दोस्त Do Show IP OSPF Database पहले उसको जो Network नहीं आ रहे थे Area Zero के अंदर वही तीन है Area Zero के अंदर वही वाला Network है लेकिन Area Zero के अंदर 3, 3, 4, 4, 5 यह 3, 3 को दो बार क्यों दिखा रहा है 3333 को एक बार तो यह वाला ABR Advertise कर रहा है और 3333 को एक बार यह वाला ABR Advertise कर रहा है अब मैं कैसे पता लगाँ कि इन दोलों में से कौनसा वाला Virtual Link की वज़ा से ABR है इसके आगे DNA bit है वो मेरा Virtual Link के थू है 4 का Network की मुझे 2 ज़गा कर रहा है 3333 और 5555 तो मतना 5555 वाला मेरा Virtual Link की वज़ा से है तो सारे 56 तक Network दिखा रहा है नहीं सारे दिखा रहा है आप चलो दोस्ट बाप्पिस मैं जाता हूं राउटर अब देखो बाप्पिस आप इसने राउटर एले से नेटवर्क एले से और समरी एले से दिखाया है उसका तो सिरफ एरिया 1 शुरू कर दिया ना एरिया 1 का भी राउटर एले से नेटवर्क एले से और समरी एले से हाँ है ना सही बापे अब Paul राउटर वन के पास दोस्ट राउट नहीं आ रहे थे ना आ रहे हैं प्रूट्टि सिक्स भी आरह है पाई sow प्यार है सब कुछ आ रहे कि नहीं आरह ते यहीं चाहता था मैं लेकिए अभी भी दोस्त इसके पास हमने LSA 1, LSA 2, LSA 3 तो देख लिया लेकिन अभी हमारा LSA 4 और LSA 5 रह रह रहा है उसके लिए मुझे सिरफ और सिरफ रिडिस्ट्रिबुशन करना है कर दू पटा पटा रिडिस्ट्रिबुशन मेरे जो भी कर रहा हूं सीच से अभी आपको कोई मतलब नी है ठीक है उस चीच से आपको कोई मतलब नीहींतर रिडिस्ट्रिबूशन बाद मिंआ बताऊंगा कैसे होता है अभी बस मिए अपको लिफिढ को अर्ल से पोड का उसमां समयाना नेट वर वर्जिन 2, नेटवर्क 76110, नेटवर्क, डान है, अब राउटर 6 पर चलो और रीदिस्ट्रिब्यूट कर दो, रीदिस्ट्रिब्यूट, रेप, मेट्रिक, राउटर, OSPF, कितना चल रहा था? रीदिस्ट्रिब्यूट, रेप, मैं यहाँ पर सिर्फ सबनेट लिखूँगा, बहुत है, सबनेट, मेट्रिक टाइप बाना भी है, क्या है, इससे अभी आपको कोई मतलब नहीं है, मैं आपको बाद में बताऊंगा, यह ठीक है, रीदिस्ट्रिब्यूट राउटर, रेप, रेदिस्ट्रिब्यूट, OSPF, 1000, मेट्रिक, सही है? अब दोस्ट, रीदिस्ट्रिब्यूट हो चुके होंगे, तो जरा R1 के पास देखो, क्या वो राउट आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, टाइम लगेगा हालागी, यह देखो, 76 का राउट आ गया, E1, E1 का मतलब क्या है, External Type 1, OSPF, External Type 1, ठीक है, मैंने इसको यह Type 1, Type 2 करा है, वो क्या है, वो मैं Redistribution ने बताऊंगा, अभी नहीं, सही है, यह वाले Network इसके पास आ रहे हैं, अब दोस्ट, R1 का दरा वो देखो, Do, Show, IP, OSPF, Database, Area 1, Area 0 के अंदर, Router भाई है, Network भाई है, बस यह जो Summary है, Summary 56 तक आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, अब देखो, Summary ASB Link State, मतलब यह कौन सा है, LSA 4 है, LSA 4 में क्या होता है, कि ASBR कौन है, और उस AVR बताते हैं, कि ASBR कौन है, यह देखो, 5555 ने अडवर्टाइज कर रहा है कि ASBR 6666 कर, आया, और फिर Type 5 External LSA, External LSA महिए 7 और 76 का यह ने अडवर्टाइज किस ने कराया हुआ है, मतलब, ASBR ने करवाया हुआ है, यही बताया था मैंने, कि LSA 5 को generate और अडवर्टाइज कौन कराएगा, ASBR, ASBR ही करवा रहा है कि नहीं करवा रहा है, सही है? बस, router 3 में देख लो, show IP OSPF database, summary के अंदर यह सब आ गए 56 तक ही, लेकिन summary ASB में 6666 से इसको 5555 नेटवर्टाइज कराया है, कराया है कि नहीं कराया? और, type 5 external LSA में यह दोनों आ रहे है, जितो 666 से पोटेटवर्टाइज कराया है, अब, मैं इस ताइम जाता हूँ, किस router पे मान लो, router 5 एक ए भी आ रहे है ना, router 5 पर जाओ, show IP OSPF virtual link, virtual link 3333 के साथ आप है, DNA allowed है, मतलब DNA bit set है, और adjacency state full है, लेकिन hello suppressed है, हाँ है ना, ठीक है, और एक चीज़ और, show IP OSPF show IP OSPF में क्या दिखाएगा यहाँ पर, it is an area border router, दिखा रहा है, दिखा रहा है, यह वला router तो कोई area border router नहीं है ना, R4, तो यह लो, R4 में जाकर देख लो, show IP OSPF, यहाँ पर कहीं लिखा हुए जी, नहीं है ना, यह लो, नहीं है ना, और यह वला router एक ASBR है, R6, तो R6 पर करो जड़ा, It is an autonomous system boundary router, तो ही है, तो दोस्तों, this is how we are done with OSPF, मंडे को EIGS भी करेंगे, लेकिन एक बात है, कि मंडे तक इसको practice कर लेना वरना सब का सब बेस कही है,